हेलो स्टूडेंट्स सो रिसेटली असी डूल नीचर ओफ रेडियेशन अड मैटर जेडा टॉपिक सी यो स्टडी करके हटियां उस चैप्टर दे विच असी यहीं चीज स्टडी किती है कि कि दा जो सड़ी लाइट रेडियेशन अड एज अ मैटर तो नों असी कंसिडर करके चल देयां नाओ साथ आज नवा यूनिट एंड नवा चैप्टर शुरू हो रहा है जिसनो असी कह रहे हैं एटम यूनिट दा नेम है अटम्स अड नुकलियाई एंड जसी अटम्स करांगे अटम्स दा पार्ट्स करांगे असी चोटियां क्लासेस तो ही पढ़ते आ रहे हैं अटम्स दे वारे असी बहुत कुछ पढ़ेया एक्शली दिस इस ओल थियोरी पार्ट एंड एदे विच असी बहुत सारी नमिया चीजां सिखांगे एंड जदों तो ही असी अपनी फिजेक्स नो पढ़ना शुरू कीता था असी अटम, नुकलियाई ए सारी चीजां बहुत पढ़ेयास ठीक है ते एटम तुसी अपनी चोटियां क्लासे से विच भी पढ़के आया हूँ ते एटम दे विच तुसी देख्या भी है कि हुंदा की है सब तो पहला एटम से विच जड़ी थियोरी दिती सी हो थॉंसन ने दिती सी थॉंसन ने 1898 दे विच ए क्या सी तो नो बिल्कुल समझ आजेगा कि क्या सी गा कि पॉजिटिवली चार्ज्ड सफियर है ठीक है उदे उपर सो मैनी नेगेटिवली चार्ज एलेक्ट्रॉंस ने ने स्प्रेड हुए हुए दे ठीक है एस अनुक्या सी गा तुसी देख सकते हूं इस येलो कलर्स आर ओफ एलेक्ट्रॉंस एंड पूरा जड़ा नीचे वालेट पिंक कलर है ओकि या पॉजिटिवली चार्ज्ड सफियर है ते जस्टिफाई हुने कि मैं किता सी के जिनना पॉजिटिव चार्ज सफियर देऊते हूंने ही उलेक्ट्रॉंस ओन के ते इलेक्ट्रिकली की रहन देया नूट्रल रहन देया इन्नो असी प्लम पूडिंग मौडल केनने है क्यों क्योंके शान ऌसी बेख दीयां कि जिमें वाटरमेलन देवेच सीर्ज हुन देने पट यह ज़रूरी नहीं होंदा कि कोई भी चीज हमेशा चल ले तो यह दिया कुछ limitations सीखियां जो limitations ने हो की ने First of all, it could not explain the origin of several spectre line in the case of hydrogen and other atoms क्यों? असी सब तो पहला जदो भी किसे भी atom दिगाल कर देयां तासी hydrogen नो लेके चाल देयां Why hydrogen? क्योंके सब तो smallest जड़ा साथ डेकुल पार्टिकल है ते असी हो दियां जदो spectral lines दी गाल करिये, spectral series दी गाल करिये ता असी जदो सब तो basic चीज दी गाल मदलब study कार लन्या ता असी उस तो बाद हो दियां multiple चीजा नो मदलब बड़े atoms नो explain करन देले easy रहनदा बड़ तॉम्सन मॉडल दीये limitation सी के hydrogen दे spectral lines नो भी explain नहीं कर सके नसी गा ठीक है इट कुड नोट explain दा several spectral series in the case of hydrogen and other atoms अब तो बला ने hydrogen नो नहीं सी किता, that means बाकिया नो दा किता ही नहीं सी ठीक है उस तो बाद इट failed to explain the large angle scattering of alpha particles Rutherford ने experiment किता सी इस तो बाद जाके उन्हें alpha particles scattering experiment किता जो के सदे थॉम्सन मॉडल ने explain नहीं कर पाया सी तो this is also the limitation of the Thompson model alpha particle scattering है जड़ी हो Rutherford ने explain किती सी Rutherford ने experiment है तुसी basically अपने basic studies दे विच पढ़के ही आयो लेट दा एक box सी बिसमत और random दा जड़ा साथे कोल source सी उन्हें ने फिर thin gold foil लई और ZNS स्क्रीन लई चीदे विच की होया alpha particle आया thin gold foil दे पया टकरा के zinc screen दे ZNS screen दे पैन दे चीदे है फिर second and third and then go back है ना ए alpha scattering experiments ही गा तुसी सारे ने ए चीज पढ़ भी रखे उन्हें से experiment ता जड़ा साथे कोल significant है ओ कि ये साननों पता होना चाहिदा basically experiment alpha particles नो लेके कीता गया सी ता हो दे विच की कीता सी यासी thin gold foil दे उत्ते जड़ा alpha particle है उन्हों collide कर वोने या ता की हो रहा तुसी दे विच देख सकते हो हो की रहा है गाया मतलब alpha particle दे विचो beam I deflect होगी कुछ निकलगी ठीक है कुछ straight निकलगी कुछ side नो deflect होगी कुछ deflect back होगी that means what that means ये ने कुछ explain किता जड़ा के साननो atom बारे दास दा atom बारे दास दा ओ की दास दा तुसी इस next जड़ी animation होदे तो देख सकते हो suppose असी gold atom लेंने है ठीक है उदे ते alpha particle scatter करवोना है उदे in between की ये nucleus है atom बारे तो नुपत है nucleus बारे तो नुपत है ठीक है suppose alpha particle आ रहे है straight निकल गया है ना that means कोई deflection नी जदों तक उस nucleus दे अंदर नहीं आया ठीक है कोई deflection नी second जदो nucleus दे बिलकुल boundary तो गया तो there is some deflection ठीक है फिर a little deflection जदों एस nucleus नों टकराया वापस चला गया एदे तो तो उसे key imagine कर सकते हो तो उसे key imagine कर सकते है कि atom दे around बहुत सारी जड़ी space है और खली है ठीक है जितों जड़ा particle है जड़ा alpha particle है वो deflection हो के चला जानता है ना क्योंकि उन्हों मतलब कोई एदा दी force ही नहीं मिल दी जिन्हों जीदे करके वो वापस जा सके या कुछ भी है ना तो एदा मतलब कि यह तो straight निकल गया बिना deflection दे है ना जिन्हों मतलब एदी की है जड़ी space है राउंड इट मस्ट भी एंपटी बहुत ही जड़ी space है वो खली है नेक्स्ट की है के जिड़ा जित्थों जाके है वापस जा रहे है आवला alpha particle वापस मुड़ गया that means what that means what के ओ बहुत ही positively charged space है जड़ी उन्हों bounce back कर दी है जड़ी उन्हों बिल्कुल उल्टा पे जिन्दी है क्यों क्योंकि उत्थे जाके बिल्कुल एक उन्दा repulsion हो दिया ते वापस आ जा जा ठीक है ता यह देख सकते हैं बिल्कुल यह थे की हो रही है हो straight निकल रही है that means atom दे around एक एदन दी space है जड़ी के empty है दूसरा की है कि जड़े large scattering large angle ते जड़ी scattering हो रही है हो की है concentrated to very a small region मतलब जड़ा एदे अंतरा बहुत ही छूटा जा small जा reason है सिर्फ एथे ही अरड़ी मेरी ओ large angle ते deflection हो रही है मतलब 180 degree ते वापस ही आ रहा ठीक है ए चीज की ने explain किती यह ने Rutherford ने explain किती ठीक है उने ओद तो बाद इस angle दे हो थे angle एंड किने नंबरों particles ने जड़े हो scatter होए ने उनना दा एक graph plot किता जो कि इस तरीके दे ना दा ठीक है उन सिग्निफिकेंस जड़ी यह थी पढदे है उन्ही चीज है कि most of the alpha particle pass through the gold foil so most of the space must be empty उन्ही यह थी चीज पढद के हटे है second to explain the large angle scattering alpha particle it is suggested that all the positive charge and the mass of the atom is concentrated in a small region which positive है उनकी यह सिपोल देने nucleus of the atom and the size of the nucleus is very small as compared to the size of atom पूरे atom दे comparison दे विच nucleus दा size बहुत चोटा होंदा ठीक है and the nucleus is surrounded by the suitable number of electron ओ दे around suitable number of electrons देने so that the total negative charge is equals to the positive total positive charge in the nucleus of the atom and hole is electrically neutral ठीक है this is the significant results from the Rutherford experiment Rutherford ने experiment किता जेड़ा किता अनू इते जस्ते आस उसी आ वाली सारी चीज़ोंने experiment किता ओदे तो उने यह वाली चीज conclude किती और यह वाला plot किता basically इस आनू दिया significance है जड़िया ओहो पता होनी है चाहिजी आने उस तो बात इस article दो तिन definitions आ दिया ने गिया पहली है गिया distance of closest approach distance of closest approach जिदा केदा नाम ही है ओही चीज नू clear कर रहा कि की होया होबेगा हून suppose करो कि जड़ा मेरे कुल alpha particle है उदा mass m है जड़ा साथा atom दे वालनू आ रहा सीगा ठीक है उदी initial velocity vc towards the nucleus nucleus वालनू आ दे होए उदी velocity की निसी v as it approaches to the positive nucleus nucleus तक पहुंच दा it experiences a columbic repulsion जदो nucleus दे कोलो आया उने nucleus तो repulsion पाई जड़ी आ देखो तुसी यते देख्या ना this one v velocity दे नाल आया repel होके वापस चला गया v velocity दे नाल आया repel होके वापस चला गया है ना एही चीज हो रही सी की हुण जड़ी हो रिपल्शन हो रही है ठीक है repulsion its kinetic energy get progressively reduced खतम होगी हो थे जाकी जटो दे कोल पहुंच या and at the some point it retraces the path गया ते वापस आ गया the distance ro is called the distance of closest approach मतलग किन्नी alpha particle nucleus थी किन्नी नेडे तक जाके वापस आ सकता ओ डिस्टेंस नो सी r0 बोट दिनने है ठीक है कि उत्थे जाके जड़ी है दी पूरी kinetic energy सी हो की देच converted हो जान दिया electrostatic potential energy देविच converted हो जान दिया उन एलफा particle है alpha particle थे charge क्या है plus 2E that means 2 proton है ठीक है nucleus थे उत्थे किन्ना charge है ZD सारे आनो पता आप पहला पड़ी चुक्क है alpha particle बेसिकली या proton प्रोटोन पॉजिटिव चार्जा एलेक्ट्रोन हो देविच हो कट ले हो जान ठीक है हुन kinetic energy की देख कुल हो जान दिया half mv v max square देख कुल हो जान दिया potential energy आपनों पता की देख कुल है क्यू 1 q2 by r0 r0 किया distance of closest approach है ना ता इनों असी की लिख सक देया की लिख सक देया q1 क्या हो गया अपने कुल q1 is 2e है ना q1 is 2e q2 is z e that means क्या हो गया 2ze square into k by r0 है ना हुन conservation of energy क्या कहन दिया kinetic energy is equals to potential energy that means half mv square is equals to 2k ze square by r0 ता इतो सी r0 दी value कर ली r0 की सी अपने को distance of closest approach सी कि ना गया 4k ze square by mv square हुन आची इसो तो उनों clearly पता चाल जेगा this this what is this this is atom this is nucleus when the alpha particle is coming and retracing retraces its path back then the distance this distance r0 is the distance of closest approach this is r0 this is r0 r0 is the distance of closest approach छुन जेडा ये alpha particle r है सी गा यदी kinetic energy जदो ये एथे पहुंचे एथे ते एथे आके ओदी जड़ी kinetic energy बिल्कुल की हो जान दिया 0 हो जान दिया ना जदो kinetic energy बिल्कुल 0 हो जान दिया तो potential energy is change हो जान दिया ताहीं असी kinetic energy is equals to potential energy करके हो जान की कड़िया रिलेशन कड़िया ये दे विच के q1 q2 q1 असी की लिया charge of alpha particle दूसरा charge of the nucleus nucleus से सान नू पता charge of nucleus क्या हो जड़ी and charge on this alpha particle is 2E clear so this r0 is the distance of closest approach next चड़ी साथी definition आओ का दी होएगी impact parameter दी same ओही चीज है it is defined as the perpendicular distance of the velocity vector of the alpha particle जड़ा alpha particle आ रहा from the center of the nucleus when it is far away from the atom जदो atom तो बहुत ज़्यादा स्दूर है the shape of the trajectory of alpha particle depend upon the impact parameter and the nature of potential field and is denoted by B तुसी हुन जदो है दी animation देखोंगे तुसी नू clearly समझ लोंगे आपा देख लेने हा हुने तुसी इसनो एक फॉर्मूला ते नाल रिपर्जेंट कर देया इस फॉर्मूला इस गिवन बाए 1 by 4 by epsilon z d square cot theta by 2 by half family square that means kinetic energy ठीक है हुन इस एक्सपेरिमान पल असी जो रोदरफोर्ड ने एक्सपेरिमेंट कीता सी हो दे तो ए चीजा नोट कीती है गई है की की चीजा नोट कीती है गई है कि जे impact parameter large है ता repulsive force on alpha particle is weak छीक है ते particle है जड़ा ओहो almost undeflected जाएगा second की है कि जे सड़ा जड़ा impact parameter है ओहो small है ता force की होएगी large होएगी ते alpha particle है जड़ा हो large angle देनाल deflect करेगा ठीक है और अगर मेरे कुल उस alpha particle दा nucleus देनाल head-on collision होदा मिले डारेक्ट जाके टक रोंदा that means उथे impact parameter की है बिलकुल 0 है that means की होएगा ओड़ाक्ट होएगा almost retrace कर लेगा अपड़े path नो that means ओड़ाक्ट होएगा 180 एंगल दे इसनो असी animation देविच समझ देया एक कीसी अपने कोल atom सी होदे अंदर कीसी nucleus सी this is atom अंदर कीया nucleus ठीक है साननों पता की alpha particle आया और undeflected a little deflected निकल गया ठीक है और मैं हुण अगर इस deflection दे उत्ते tangent ड्रॉ कर दिनिया तो जेडा में रहे देना लेंगल बनदा हो की बनदा theta ठीक है जेडा से यत्थे cot theta ले रहे हैं this theta clear हुण मेरे कुल R0 की सी का R0 की सी मेरे कुल हुण है अपा पिछे पढ़या सी का distance of closest approach distance of closest approach किया हुण देको साथी कुल alpha particle इस side तो आ रहे हैं हर वार तेडा alpha particle आ रहे हो nucleus देवेच atom देवेच जा रहे है जेडा nucleus दे नाल बिलकुल nucleus दे head-on collision कर दे head-on collision में जिद रहो आया डिरेक्ट दे तकर होंदा तो वापस चला जाओगा जेडा यह distance यह distance of closest approach सी जेडा आज चला गया एक एथों दे लेके अथे तक दा distance जेडा मेरा हुणदा उन्हों सी बोल गया impact parameter ठीक है this is impact parameter ठीक है हुण तो से दी definition ने पढ़ो this is the perpendicular distance of the velocity vector of alpha particle from the center of the nucleus perpendicular of the velocity vector ओधा velocity vector of alpha particle ठीक है ओधा perpendicular distance from the nucleus nucleus जे perpendicular distance ठीक है ते एना चीज़ां थे उत्ते डिपेंड करदा उन्हें इस चीज़ों भी तुसी चंगी तरह समझ गे हूँगे पहला किसी का जदो impact parameter large यह that means यह B धी value जादा जिनना भी वद्दा जाओगा उनना ही मेरा चेड़ा alpha particle उन्ट deflected निकल आ जाएगा पिछली animation दे विच भी देख्या सी गा जिनना मेरा impact parameter काटदा जाओगा this is less ना जिनना काटदा जाओगा that means उननी ही deflection जड़ी मेरी हो वादी जाओगी जड़ी scattering जड़ी मेरी हो large angle दे जाओगी और अगर मेरा head-on collision ही होगा मतब सिद्धा जाके उदे चिटकराया तो 180 दे वापसा जूगा है ना हुन असी की पड़ेया सबतों पहला थॉम्सन मॉडल पड़ेया थॉम्सन मॉडल दे विचे simple ओने थोड़ा ही explain कीता सी थॉम्सन तो बाद हो दिया कुछ limitation सी उनने या सारी चीज़ा explain नहीं किती है थॉम्सन तो बाद रुदरफोर्ड ने experiment कीता रुदरफोर्ड ने क्या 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 कीता मतलब उने चीज़ नो देख्या कि atom दे विच एक्चली प्या की की है किते nucleus है किनी space खाल ली है किवे हो रहे हो थे सारा कुछ ठीक है वो दे तो बाद उनने की कीता अपने कोई distance of closest approach दी definition देती और impact parameter दी definition देती बट रुदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट दिया भी कुछ limitations थी वो limitations क्या सी गिया first वो कह रहा कि अगर मेरे कोल जड़ा electron है वो nucleus दे around revolve कर रहा हूँ जदो revolve कर रहा हूँ that means होते कोई energy लग रही है suppose हो EM energy है तो की होगी continually lose उन्दी रहेगी ठीक है जदो continually lose उन्दी रहेगी and move in the orbit gradually decreasing radii वो अपनी radius नो decrease कर दा जाएगा the electron should follow a spiral path spiral path होएगा and fall into the nucleus but the Rutherford model cannot explain the stability of the atom जदो वोने एता दासता के electron नो दे around revolve कर देने बाट वो ए नहीं दासे सक्या सीगा क्यों केडी energy ना revolve कर देने वो कित्थे revolve कर देने तो उन्दो एक consideration लई गई कि अगर electron ने जड़े होदे around revolve कर देने तो जड़े हो energy loss कर देने और loss कर दे गई मतलब आप दे energy नो lose कर दे कर दे आकर जाके nucleus टी गर जाने के है न and second thing कि है कि electron है जड़े ओ inward spiral कर रहे है चीक है frequency would change continually frequency भी change हो रही है so frequency of the emitted light will also change ओ light दी frequency भी change हो रही है they would emit a continuous spectrum that is a line spectrum ओनू वीर उदर फोड है जड़ा ओ explain नहीं कर पाया ऐसी ती ने animation नो तुसी चंगी तरह सामझो ले कि यह सपोस्स सेम ओही चीज मेरे को atom है atom दे अंदर मेरा की है nucleus है है ना positive charge है जड़ा मेरा electron है electron spiral कर रहे है ठीक है एथे देखो this is electron energy lose कर दा होया spiral कर दा होया अंदर ही गिर जुगा ठीक है बट यामेदा ता नहीं होना चाहिदा एस तो बाद Rutherford दी limitations तो बाद जड़ा सी बहुर आया सी बहुर एक कितना दा scientist सी जिने explain किता सी गा planetary model of atom जिदे वीच उने क्या सीगा कि नहीं electron ने जड़े energy loss नहीं कर दे ओ उनु quantized condition बोल दे उनने क्या कि नहीं हो हर orbit दे विच मूव करने energy जिदी n is equals to 1 ते होगे ओ n is equals to 1 ते मूव करेगा 2 ते मूव करेगा orbits दे विच मूव करने ठीक है जब है electron orbits दे मूव किता बिच मूव कर दे रहेगा ठीक है इन्हों सी की कहने है bohors quantization condition important है बहुत ठीक है ओ दे विच होने की कहा के जड़ा मेरा circumference of this circle 2 pi r की दे इकोल होगी n lambda दे विच जड़ी n नहीं हो vary करेगी 1 2 3 4 ठीक है तिस आनो d ब्रोगली hypothesis है ओ की कहने न ता एथो value लेली अपप value दे अकोर्डिंगली यहां सी कहा तो एथे यसी lambda दी value पुट करती क्या आगया 2 pi is equals to n hy mv ठीक है तो mv आर इदर चला गया 2 pi इदर चला गया ठीक है तो इन्हों सी कितना लिख सकते है angular momentum इन्हों सी l is equals to n hy 2 pi that means जड़े असी इस तो पहला Rutherford experiment दे विच angular momentum दिगा लिख सी ओ explain की ने किता सी Bohr ने explain कीता ठीक है जिन्हों सी की बोल देने Bohr's quantized condition clear उने ही इदे postulates ने Bohr theory दे पहला उने क्या explain कीता nuclear concept ओदे नाल उने की किया कि जड़ा atom है ओ small massive central core दा बने होया जिन्हों सी की बोल देने है nucleus जड़ा अंदर है ठीक है तो ओदे around जड़े electrons ले हो move कर देने जड़ा second concept सीगा ओद की या quantum condition दित्ती होने की क्या कि जड़े सारे आले द्वाले होदे circular orbits नेगे ठीक है ओदे angular momentum देना करने जिन्हों सारे angular सारे multiple होने की दे h by 2 pi मतलब इस angular momentum देनाड हो दे around देने जड़े हो move कर third की सीगा stationary orbit मतलब सारे जड़े while revolving in permissive orbit and electron do not radiate energy these non non-radiate orbits are called stationary orbit जड़ा सी Rutherford दो क्या सीगा क्यों हो electron energy loss कर दे रहनगे कोई energy loss नहीं होंदी है ठीक है कोई energy loss नहीं होंदी हो सारे non-radiating orbits होंगे ते उन्हान वसी की कह दिने है stationary orbit कह दिने है last केड़ी सी frequency condition सी frequency condition दे विच की कह सीगा कि suppose एक lower orbit है एक higher orbit है जे electron ने उपरों नीचे ओना ता कुछ energy loss कर देगा जे electron ने नीचे उपर जाना ता कुछ energy gain गर लेगा ठीक है इन्होंगे animation ची देखलाने है suppose these are two energy levels यानी orbits ठीक है इदे आ e1 energy level है इदे e2 energy level है electron उपरों आरहा that means होने की h new energy जेड़ी हो loss किती है अगर electron ने इस side तो e1 तो e2 देवे जाना तो h new energy जेड़ा ओ गेन कर लेगा ठीक है so for today असी postulates of Bohr theory तक study कर देया next lecture दे वेच्च असी hydrogen atom दा जड़ा spectrum सी ओ Bohr ने explain किता उन्हों study करांगे so this is all for today clear रहता उन्हों सब तो पहला Thompson आया Thompson ने explain किता plum pudding model बट ओधिये कुछ limitation सी सी ठीक है उस Thompson तो बाद Rutherford आया Rutherford ने उन्हों सारीया चीज़ान वो explain किता by doing the alpha scattering experiment ओधिये कुछ जड़ियां सदे कोल अच्छियां मन्दब गल्लांसी उन्होंने explain किती है बट ओ वी कुछ चीज़ां ने explain नहीं कर पाया जिम एलेक्ट्रॉन रेडियेट कर दा अच्छि़ां किती है इससे करके इस थी बढ़ दी पॉस्टूलेशन पढ़ दियां पहला nuclear concept पहले ओने गल कही कि nucleus हुंदा small positive massive दूसरा quantum condition that means L is equals to H by 2 पाई दे नाडो orbits दे विच revolve कर दा रहेगा थर्ड हो कोई भी electron है जिडाओ energy radiate नहीं करेगा force frequency condition दे जोने किया कि अगर electron ने higher orbit तो lower जाना तो energy lose करेगा अगर ओने lower तो higher जाना तो energy gain करेगा so बाकि अपा next lecture दे विच कर दे हां so this is all for today अगर कोई doubt है you can ask me thank you